जय हिंद। आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से छांहईर किताब की पांचवी कहानी के बारे में विस्तार से जानकारी प्राप्त करेंगे, जिस कहानी का नाम है गुरूजीक चेठा। चेठा को हम लोग खोरठा में फिकिर भी कहते हैं। गुरूजीक चेठा, चेठा को हम लोग खोरठा में फिकिर भी कहते हैं और फिकिर या चेठा जैसे शब्द को हम लोग हिंदी में चिंता कहते हैं। आप कहते होंगे कि इस बात की मुझे बहुत चिंता है, लेकिन आजकल के लोग चिंता जैसे शब्द का प्रयोग भी नहीं करते हैं और सीधा कहते हैं कि मुझे इस बात का बहुत टेंशन हो रहा है। टेंशन हो रहा है, इसे हिंदी में बोले तो चिंता हो रहा है, और चिंता को हम लोग खोरठा में बोल, बोलेंगे तो चेठा हो रहा है या फिकिर हो रहा है। जैसे आप अपने दादाजी या आप अपने दादी जी से ये शब्द को सुने होंगे कि मुझे उस बात का बहुत फिकिर है, फिकिर है, ऐसे लोग बोलते हैं। ठीक, अगर हम वर्तमान स्थिति में आपकी बात करें तो आप एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके अंदर भी एक चिंता बना हुआ है कि आपका सिलेक्शन कब होगा, ताकि आप अपने घर की फाइनेंशियल कंडीशन को ठीक कर पाएँ। ये आपके अंदर भी एक चिंता बना हुआ है। जिस तरह से आपके अंदर एक चिंता बना हुआ है, ठीक उसी प्रकार से इस कहानी के एक प्रमुख पात्र हैं जिनका नाम है राम नारायण। राम नारायण इस कहानी के प्रमुख पात्र हैं। उनके ऊपर भी दो चिंता बनी हुई रहती है। राम नारायण एक पढ़े लिखे इंसान होते हैं, पेशे से एक शिक्षक होते हैं। ये लोगों को पढ़ाने का काम करते हैं। लोगों, जो लोग शिक्षित होते हैं वो अपने नज़र से सभी लोगों को एक समान देखते हैं, चाहे वो अपने समाज को एक नज़र से देखते हों, अपने राज्य को एक नज़र से देखते हों, अपने देश को एक नज़र से देखते हों या दूसरे देश को भी एक नज़र से देखते हों। उनके नज़र में सभी एक समान होते हैं, पढ़े लिखे लोगों के नज़र में। हम इसका आपको प्रूफ भी देंगे कि अगर पढ़े लिखे लोगों के नज़र में सभी लोग एक समान नहीं होते तो मेरा भारत का संविधान इतना बेहतरीन और इतना व्यवस्थित तरीके से संविधान नहीं हो पाता। इस चीज़ हम, इस चीज़ को हम आपको समझाते हैं। इस कहानी के जो प्रमुख पात्र हैं जिनका नाम है राम नारायण, उनके ऊपर दो चिंता बनी हुई रहती है। पहला, एक राष्ट्रीय स्तर पे जो विवाद खड़े होते हैं, कहने का मतलब दो राज्यों का विवाद या तो बहुत ऐसे विवाद हैं जो हमारे देश के अंदर ही पनपते हैं, हमारे देश के अंदर ही उत्पन्न हो जाते हैं। वैसे विवाद से ये परेशान रहते हैं और उस विवाद में लेकर के ये बड़ा टेंशन रहते हैं।
राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय विवाद को लेकर के ये बहुत चिंतित रहते हैं। अंतर्राष्ट्रीय विवाद मतलब दो देशों के विवाद, जैसे कभी-कभी अगर आप देखते होंगे कि कभी भारत पाकिस्तान पे हमला कर दिया, कभी चाइना भारत पे हमला कर दिया, तो ये एक अंतर्राष्ट्रीय विवाद है। राष्ट्रीय विवाद जो देश के अंदर होने वाले विवाद को हम लोग राष्ट्रीय विवाद कहेंगे। दो देशों के बीच के होने वाले विवाद को हम लोग अंतर्राष्ट्रीय विवाद कहेंगे। ठीक, चीज़ों को समझिए। देश के अंदर होने वाले विवाद को राष्ट्रीय विवाद, दो देशों के बीच होने वाले विवाद को हम लोग अंतर्राष्ट्रीय विवाद कहेंगे। पहला इनका ये प्रमुख कारण होता है कि इनके एक बहुत बड़ा टेंशन होता है। दूसरा टेंशन ये होता है कि जो सरकारी ऑफिस में काम कर रहे व्यक्ति होते हैं वो आम जनता को कैसे शोषण करते हैं और अपना जेब भरते हैं। दूसरा कारण ये हो गया। सरकारी ऑफिसर या कह सकते हैं सरकारी कर्मचारी की जो ये काम करने की नीति है, जो आम जनता से पैसे ठगते हैं और अपनी जेब को भरते हैं, इस विवाद को लेकर भी राम नारायण जी बड़े चिंतित होते हैं। आपके मन में ये प्रश्न आ रहा होगा कि राम नारायण जी ही क्यों इतने चिंतित रहते हैं, क्योंकि आपको पता है कि आपके समाज में कुछ ऐसे ही लोग, चुनिंदे लोग होते हैं जो इन सारे बातों पे सोचते हैं। पढ़े लिखे लोग और शिक्षित लोग ही इन सारे बातों पे सोच सकते हैं। और हम आपको पहले ही बताएं कि जो राम नारायण जी हैं वो एक शिक्षक हैं। कहने का मतलब कि ये एक शिक्षित व्यक्ति हैं, इसलिए इन सारे विवादों पे ये सोचते हैं, चिंतन करते हैं ताकि इनका कोई सॉल्यूशन निकाला जा सके। और इसी पे पूरी कहानी बनी हुई है। हम आपको ये बता रहे थे कि एक पढ़ा लिखा हुआ इंसान राष्ट्रीय स्तर पे भी सोचता है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे भी सोचता है और सरकारी कार्यों के बारे में भी सोचता है। हम इसका एक एग्जाम्पल आपके सामने लेकर के लाते हैं ताकि आप इस चीज़ को अच्छे ढंग से समझ पाएँ। हम कह कहें कि अगर पढ़े लिखे लोग अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय के बारे में नहीं सोचते तो हमारा जो संविधान है वो इतना बेहतरीन संविधान नहीं हो पाता। आपको पता है कि भारत का संविधान बना, उसमें से अधिकतर संविधान निर्माणकर्ता जो थे वे वकील थे, जिन्होंने व्यवस्थित तरीके से इस संविधान का निर्माण किया और सभी को एक महत्व दिए। इस आधार पे हम लोग कह सकते हैं कि सभी को एक नज़र से देखें, क्योंकि हम लोगों की जो नागरिकता है वो एक है। इसके कई एग्जाम्पल हो सकते हैं, लेकिन हम आपको एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझाना चाहेंगे। हम लोग की जो नागरिकता है वो एक है। हम कभी कहते हैं कि हम झारखंड के नागरिक हैं, क्या आप कभी कहते हैं कि उड़ीसा के नागरिक हैं? क्या आप कभी कहते हैं कि बिहार के नागरिक हैं? क्या आप कभी कहते हैं कि उत्तर प्रदेश के नागरिक हैं? नहीं, हम लोग कभी नहीं कहते हैं कि हम लोग झारखंड के नागरिक हैं, उड़ीसा के नागरिक हैं, छत्तीसगढ़ के नागरिक हैं, उत्तर प्रदेश के नागरिक हैं। हम लोग जब भी कहते हैं तो हम लोग कहते हैं कि हम लोग भारत के नागरिक हैं। अगर हम लोग को राज्य के आधार पर नागरिकता मिली हुई होती तो हम लोग आपस में ही लड़ जाते और हमारे राष्ट्र में ऐसे विवाद उत्पन्न होता रहता। तो हम लोग इस आधार पे कह सकते हैं कि जो हमारे संविधान निर्माणकर्ता थे उन्होंने सबसे पहले राष्ट्र को महत्व दिया ताकि देश के अंदर कोई ऐसी विवाद उत्पन्न ना हो। एक एग्जाम्पल और आप देख सकते हैं, महिलाओं और पुरुषों को समानता दिया गया है। ये सारे उदाहरण आपके सामने लाने का सिर्फ मुझे एक ही मकसद था कि आप इन बातों को समझ सकें कि पहले के शिक्षित लोग स्वार्थी नहीं, सभी को एक समान रूप से देखते थे, बहुत चिंतनशील व्यक्ति हुआ करते थे और वही चिंतनशील होने के कारण ये आपकी एक कहानी बनी है जिसमें एक शिक्षक राम नारायण जी इस चिंता में डूबे हुए रहते हैं, देश विदेश के विवादों में डूबे हुए रहते हैं, उस पे चिंता करते हैं। अब क्या चिंता करते हैं इस कहानी में आपको बताया जा रहा है। चलिए इसी तरह से एक चिंतनशील व्यक्ति होते हैं इस कहानी में जिनका नाम होता है राम नारायण। उनके बारे में हम लोग विस्तार से जानकारी प्राप्त करते हैं। उनके बारे में हम आपको बताएं कि उनके अंदर दो चिंताएं होती है, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय विवादों को लेकर के और सरकारी कर्मचारियों और सरकारी ऑफिसरों से। गुरुजीक, गुरूजीक मतलब गुरुजी का, जो गुरुजी हैं राम नारायण के रायतो के नींद नाय लगैन। अब ये चिंता से बड़े टेंशन से बड़े चिंतित रहते हैं और इस बात को लगातार सोचते रहते हैं। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय विवाद को लेकर के ये बहुत चिंतित रहते हैं। इसलिए अब कहानी यहाँ से स्टार्ट होती है और कहानी कहता है कि जो इस कहानी के प्रमुख पात्र जिनका नाम होता है राम नारायण, उनको इतना टेंशन होता है कि उन्हें इस बात से रात में भी नींद नहीं आती है। टुकुर टुकुर देश दुनिया कर सर समाचार सुनी हर घड़ी सोचले रहतला। टुकुर टुकुर मतलब लगातार देखते रहना। टुकुर टुकुर देश दुनिया मतलब देश विदेश का जो समाचार आता था, सर समाचार मतलब जो इन्हें खबर मिलता था रेडियो के माध्यम से, सम, पेपर के माध्यम से, टीवी के माध्यम से, वही यहाँ लिख रहा है। समाचार सुनी हर घड़ी, हर घड़ी मतलब होता है हिंदी में हर समय, सोचते सोचले रहतला, सोचते रहते थे, यही लिखा है। टुकुर टुकुर देश दुनिया कर सर समाचार सुनी के हर घड़ी सोचले रहतला। ये लगातार इस समाचार को देखते रहते थे, इस समाचार को सुनते रहते थे और इस समाचार को सुनने के बाद ये बड़ा चिंतित रहते थे और सोचते रहते थे। दिने जे पेपर पढ़तला और ये दिन में पेपर पढ़ते थे, रेडियो के समाचार सुनतला और रेडियो के द्वारा ये समाचार सुनते थे। तो आकुल व्याकुल हई के रही जातला, तो आकुल वाकुल हई के रही जातला। और इन सारे विवादों को सुन करके जो उन्हें पेपर के माध्यम से मिलता था, जो उन्हें रेडियो के माध्यम से मिलता था, ये सारे समाचार को सुन करके वो बड़ा व्याकुल हो जाते थे, बड़ा चिंतित हो जाते थे, बहुत परेशान हो जाते थे। गुरुजी राम नारायण पढ़तला इजराइल और लेबनान कर लड़ाई की खबर। अब आगे कहानी बढ़ती है और इस कहानी में ये कहा जा रहा है कि गुरुजी, गुरुजी इसलिए इन्हें कहा जा रहा है क्योंकि ये एक पेशे से शिक्षक होते हैं। शिक्षक होने के कारण इस कहानी में राम नारायण जी को गुरुजी के नाम से इंडिकेट किया गया है। कहता है कि गुरुजी राम नारायण पढ़तला इजराइल और लेबनान कर लड़ाई की खबर। गुरुजी जो होते हैं वो अंतर्राष्ट्रीय, जैसा कि मैंने आपको कहा कि अंतर्राष्ट्रीय विवादों से ये भी परेशान रहते हैं और जो उनके बीच, दो देशों के बीच जो लड़ाई के कारण जो विवाद उत्पन्न होते हैं वो विवादों के बारे में भी ये पढ़ते हैं, रेडियो के माध्यम से सुनते हैं, अखबार के माध्यम से पढ़ते हैं। तो उन खबर को पढ़ करके ये बहुत चिंतित होते हैं और कहता है यहाँ कि गुरुजी राम नारायण पढ़तला इजराइल और लेबनान कर लड़ाई का खबर, जो इजराइल और लेबनान के बीच लड़ाई हो रहा था उन विवादों के बारे में गुरुजी राम नारायण पढ़ते हैं।
पढ़तला अमेरिका को जोर जबरदस्ती, अमेरिका हमेशा ही टेक्नोलॉजी में आगे रहा है, विज्ञान में आगे रहा है, तो उनका अमेरिका जोर जबरदस्ती इराक ईरान ऊपर दबाव और उनके पास पावर होने के कारण, अमेरिका जैसे देश में पावर होने के कारण वे अन्य देशों पे दबाव बनाता था। जैसे यहाँ लिख रहा है कि इराक और ईरान पे जो अमेरिका का दबाव था उसके बारे में भी गुरुजी पढ़ते हैं। लिखता है अमेरिका की जोर जबरदस्ती इराक ईरान ऊपर दबाव पड़तला, पाकिस्तानी राष्ट्रपति रोज रोज बदले जुबान पढ़तलत। और राष्ट्रपति जो पाकिस्तान के राष्ट्रपति हैं वे अपनी एक जुबान पे टिके हुए नहीं रहते थे, दिन प्रतिदिन उनका जुबान बदलता रहता था, जिसे वहाँ की जनता की समस्या बढ़ती जाती थी, वहाँ की जनता का के लिए एक नया समस्या का उत्पन्न होता था। पाकिस्तानी खुफिया एजेंसी कारनामा पड़तलत और वे पाकिस्तानी के खुफिया जो एजेंसी है उनकी कारनामा के बारे में पढ़ते थे। पाकिस्तानी उग्रवादी संगठन रोज रोज कर उत्पाद पढ़तलत और वे पाकिस्तान के जो उग्रवादी संगठन हैं उनकी जो रोज का रोज वो कारनामा होता है, जो वे उत्पात मचाते हैं, उनके बारे में भी गुरुजी पढ़ते हैं। श्रीलंका कर जाति समस्या, झगड़ा झंझट, गोली बारी कारमाट, नेपाल कर राजनीतिक समस्या, बांग्लादेश कर उटपटांग समस्या, चीन कर अपन पैतराबाजी। अब ये सारे जो देश हैं, ये सारे देश का नाम आपको याद नहीं रखना है। ये सारे देश की जो जाति समस्या है, जैसे श्रीलंका की अगर जाति समस्या का जो झगड़ा झंझट है जिसके कारण मार काट हो जाता है, खून खराबा हो जाता है, उनके बारे में ही गुरुजी पढ़ते हैं। नेपाल की जो राजनीतिक समस्या होती है उनके बारे में भी पढ़ते हैं। बांग्ला की बांग्ला बांग्लादेश की जो भी राजनीतिक समस्या या कुछ भी समस्या होती है, चीन की जो रईसीपन जैसी समस्या होने के कारण लोगों पे दबाव बनाता है, उसके बारे में भी यहाँ गुरुजी पढ़ते हैं। वही लिखता है यहाँ कि चीन कर आपन पैतराबाजी, वियतनाम उत्तर दक्षिण समस्या, आरो कते कते पूरब एशिया समस्याओं और पश्चिम एशिया की समस्याओं और ये पूरब एशिया की समस्या के बारे में पढ़ते थे। पूरब एशिया में जितने भी देश हैं उन सारे देशों के बारे में पढ़ते थे। पश्चिम एशिया के अंतर्गत आने वाले जितने भी देश हैं उन सारे देशों के बारे में पढ़ते थे और ये बहुत चिंता में रहते थे। हम आपको पहले ही बता दिए कि अंतर्राष्ट्रीय विवादों के बारे में ये पढ़ते थे। बीच एशिया में तो हिंदुस्तान पाकिस्तान बलूचिस्तान, अफगानिस्तान कर समस्या बनले रहे। और ये कहते हैं कि जो आपके मध्य एशिया है, जो बीच एशिया में, बीच एशिया में आते हैं हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बलूचिस्तान, अफगानिस्तान। हालांकि यहाँ बीच एशिया में ये सारे कैसे लोग आते हैं, हम लोग जब वर्ल्ड ज्योग्राफी पढ़े तो वहाँ बताया गया है, या हम लोग पढ़ते हैं वहाँ कि जो मध्य एशिया में Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan, Uzbekistan जैसे देश आते हैं। लेकिन ये बीच में अगर यहाँ बताया गया है कहानी के अनुसार, तो हम लोग यहाँ इस कहानी के रूप में इसे याद रखिएगा। हालांकि ये चीज़ें याद रखने की ज़रूरत नहीं है, ये सारे विवादों के बारे में पढ़ते थे। गुरुजी राम नारायण परेशान रहल और ये सारे विवादों को पढ़ करके गुरुजी परेशान रहते थे। गुरुजी राम नारायण सबले बेसी सोच ले हत अमेरिका के राजनीतिक बारे, धनी देश रहे। अब गुरुजी सबसे अधिक अमेरिका के बारे में सोचते हैं, जो राजनीतिक रूप से वे बहुत धनी रहता है अमेरिका। अमेरिका के ज्ञान विज्ञान और धनो संपत्ति में आगू से ले उ कमजोर देश के अपन गुलाम तरीका नचवे खेले हलन। और कहते हैं गुरुजी ये सोचते हैं कि जो अमेरिका है वो राजनीतिक रूप से बहुत मजबूत है, जिसके कारण वो अन्य देशियों को अपना गुलाम बन करके नचाता है, यही सोच रहे हैं। अमेरिका ज्ञान विज्ञान और धनो संपत्ति में आगू से ले जो अमेरिका था वो ज्ञान के माध्यम से, विज्ञान के माध्यम से बहुत धनी था, उनके पास धन संपत्ति भी अधिक थी। आगू, आगू मतलब आगे से ले वो कमजोर देश के अपन गुलाम तरीका नचावे खेलवे हले, और इसलिए वे अपने से कमजोर देश उन जो रहता था उनको वो नचाता और खिलाता था। इजराइल और फिलिस्तीन कर समस्या और इजराइल और आपका फिलिस्तीन की जो समस्या है, इराक आकर समस्या, ईरान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान संग ओकर सहमति और असहमति जंग जाहिर रहे, ओकरो चिंता फिक्रे गुरुजी राम नारायण के नींद ना आवेन। अब ये सारी जो समस्या है वो गुरुजी देश विदेश की समस्या से चिंतित रहते हैं, यहाँ वही मेंशन किया गया है। यूरोप कर देश पराय चुप रहत, ई राजनीतिक लफड़ा में नाय पड़े चाहे है। और जो यूरोप के अंतर्गत, यूरोप महाद्वीप के अंतर्गत जो आने वाले देश हैं वे ये सारे राजनीतिक लफड़ों में पड़ना नहीं चाहते थे। यही यहाँ लिखता है कि यूरोप कर देश प्राय चुप रहत और वे यूरोप के अंतर्गत जितने भी आने वाले देश थे वे चुप रहते थे, राजनीतिक समस्या में नहीं पड़े चाहे हला। और वे यूरोप के अंतर्गत आने वाले जितने भी देश थे वे कोई राजनीतिक समस्या में नहीं पड़ना चाहते थे। ओखिन अपन विकास खातिर रात दिन जापान लेखे लागल रहल। और ये कहते हैं कि यूरोप महाद्वीप के अंतर्गत जितने भी देश आते हैं वे तरक्की करने के लिए, जैसे जापान तरक्की किया था, जापान टेक्नोलॉजी में अभी भी बहुत आगे है, तो जापान जिस तरह से टेक्नोलॉजी में आगे हुआ था, जिस तरह से जापान विकास किया था, उसी तरह से यूरोप महाद्वीप के अंतर्गत आने वाले देश भी जापान के जैसा विकास करना चाहते थे। वही लिखा है ओखिन अपन विकास। ओखिन मतलब यहाँ बताया गया है यूरोप के सारे देशों के बारे में। ओखिन अपन विकास खातिर रात दिन जापान लेखे लागल रहत और उन लोग अपने विकास के लिए रात दिन जापान के जैसा लगे हुए रहते थे। Norway, Sweden, Italy, Germany, France, Switzerland दिन दुगुना रात चौगुना बढ़े हलत और ये सारे जो देश हैं वो लगातार विकास करते हुए जा रहे थे। यही लिखा है कि ये सारे जो देश हैं वो दिन दुगुना रात चौगुना बढ़े हलत। इन लोग का जो विकास करने की जो प्रोग्रेस जो था वो लगातार काफ़ी तेजी से हो रहा था। ब्रिटेन और रूस अमेरिका संगे घिसाए पिटाए हले और चीन बीच बीच में बढ़ाए चढ़ाए के सर शिकायत करे हले। ई सब सोची सोची गुरुजी बेमतलब अपन शरीर खपाए करे हलत। और ये सारे जो देश विवाद हैं, देश के विवाद हैं, विदेश के विवाद हैं, इन सारे विवादों पे गुरुजी सोच सोच करके अपना शरीर बेकार में खराब कर रहे थे। यही यहाँ लिख रहा है। ये सब सोची सोची, ये सारी चीज़ों को सोच सोच करके गुरुजी बेमतलब, गुरुजी बिना मतलब का अपन शरीर खराब करे हले, अपना शरीर वो बर्बाद करते थे। खराब मतलब बर्बाद करे हलत मतलब करते थे। अगर आप वर्ल्ड ज्योग्राफी को पढ़े होंगे तो ये सारी चीज़ को आप आसानी ढंग से, अब आपके दिमाग में ऐसा एक मैप बना होगा और आप उस मैप पे ज़रूर पहुंच पा रहे होंगे। हालांकि यहाँ कोई चीज़ नहीं है कि आप मैप पे पहुँचें, लेकिन अगर आप वर्ल्ड ज्योग्राफी को पढ़े होंगे तो आप इन सारी चीज़ों को लोकेट कर पा रहे होंगे। आप अपने दिमाग में इन सारे लोकेशन, देश के लोकेशन के बारे में देख पा रहे होंगे, जैसे अफगानिस्तान, बलूचिस्तान, इस सारे देशों के बारे में।
कहानी को आगे देखते हैं। राम नारायण गुरुजी के इतने चिंता फिकिर ना रहेन। गुरुजी राम नारायण गुरुजी के इतने चिंता फिकिर ना रहेन। अब कहता है कि गुरुजी को सिर्फ देश विदेश की विवादों पे ही चिंता नहीं रहता था। वखिन चिंता फिकिर तो भगवाने जाने पड़तला, और उस उनके जो फिकिर था वो फिकिर को सिर्फ भगवान ही समझ पाते। जखन वो देशक चिंता फिकिर करे लागतला, जिस समय वो देश और दुनिया या तो देश और विदेश की जब चिंता के बारे में वो सोचने लगते थे, देश और विदेश के विवादों के बारे में जब वो चिंता करने लगते थे, देश और विदेश के बारे में जब वो सोचने लगते थे, तखन तो ओखर मेहरारुओ परेशान है जातला। उस समय उनके जो पत्नी थी वो भी बहुत परेशान हो जाती थी। मेहरारू मतलब यहाँ राम नारायण जी की पत्नी की बात की जा रही है और पत्नी को khortha में मेहरारू कहा जाता है। तो वही कहता है कि जिस समय राम नारायण जी देश विदेश की घटनाओं के बारे में सोचा करते थे, उस समय उनकी पत्नी भी उससे परेशान हो जाते थे। अजी खा लीजिए, और उनकी पत्नी कहती थी अजी खा लीजिए ना, खाना ठंडा हो रहा है, फिर बोलिएगा खाना नहीं पचा, पेट दर्द कर रहा है। देखिए आपको, आप यहाँ देख पा रहे होंगे कि ये सारे जो शब्द हैं वो हिंदी में लिख दिए गए हैं। अगर कुछ ऐसे khortha के शब्द हैं जिसे आप khortha में नहीं लिख सकते हैं, सॉरी, कुछ ऐसे हिंदी के वर्ड हैं जिसे आप khortha में नहीं लिख सकते हैं, उसे आप हिंदी में ही लिख सकते हैं, तो उसे आप हिंदी में लिख दीजिएगा। लेकिन कंडीशन यहाँ ये होगा कि अगर आप किसी भी शब्द को हिंदी में लिखते हैं तो आपको कोमा के अंदर लिखना पड़ेगा, कोमा के अंदर लिखना पड़ेगा। जैसे आप यहाँ देख पा रहे हैं, यहाँ हिंदी जैसे सेंटेंस का प्रयोग किया गया है, लेकिन हाँ कोमा के अंदर इन सारे सेंटेंस को रखा गया है। अजी खा लीजिए ना, खाना ठंडा हो रहा है, फिर बोलिएगा खाना नहीं पचा, पेट दर्द कर रहा है। ये एक हिंदी सेंटेंस है, लेकिन हिंदी सेंटेंस है तो कोई बात नहीं, इसे कोमा में बंद कर दिया गया है। अगर आपको भी कोई भी शब्द लिखने में दिक्कत आती है तो आप कोमा में बंद करके उसे आप हिंदी में लिख सकते हैं। ऐसा नहीं है कि अब ऐसी स्थिति में आप सभी चीज़ को हिंदी में लिखना स्टार्ट कर दें और आप कोमा के अंदर बंद कर दें, नहीं, कुछ ऐसे शब्द हैं, कुछ ऐसे हिंदी के शब्द हैं जो khortha में नहीं लिखे जा सकते हैं, तो आप उन्हें कोमा के अंदर बंद करके लिख सकते हैं। वही उनकी पत्नी कहती है कि आप खाना खा लीजिए, खाना ठंडा हो जाएगा, फिर बोलिएगा खाना नहीं पचा और पेट आपका दर्द करने लगेगा। तो वो राम नारायण कर चिंता भंग नाय हेतलन। इसके बाद भी राम नारायण जी का चिंता जो है वो भंग नहीं होता था। जैसे वो तपस्या में लीन रहा, जैसे कि वे अपनी कोई तपस्या में लीन हैं। जैसे साधु संत ना तपस्या में लीन होते हैं तो वो और कुछ भी बात को नहीं सुनते हैं। ठीक उसी तरह से राम नारायण जी जब देश विदेश की समस्या के बारे में सोचते हैं तो वे भी बहुत चिंतित होते हैं, जैसे कि वो कोई तपस्या में लीन हैं। राम नारायण तखन आपन देशेक, आपन राज्यक, आपन क्षेत्रेक, आपन गाँवेक और आपन घरक हाल बिहाल सोचित रहतला। और वे उस समय जब वे चिंता में पड़े हुए रहते थे तो देश विदेश के अलावा अपने गांव के बारे में, अपने राज्य के बारे में सोचते रहते थे। जम्मू कश्मीर का आतंकवाद, वे सोचते थे जम्मू कश्मीर, कश्मीर के आतंकवादियों के बारे में। असम, मेघालय, त्रिपुरा और नागालैंड कर जातिवाद संघर्ष, बिहार, झारखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ कर उग्रवाद, आंध्र प्रदेश कर तेलंगानावाद, गुजरात, महाराष्ट्र कर हिंदू मुस्लिम, उड़ीसा कर ईसाईवाद कर रोज रोज कर खबर से राम नारायण चिंताएं डूबल रहतला। और इन सारी खबरों को लेकर के राम नारायण जी हैं वो चिंता में पड़े हुए रहते थे। इस कहानी को अब हम लोग आगे देखते हैं। आइए अब इस कहानी को हम लोग आगे देखते हैं। गुरुजी बेचैनी अपन घारेक दुराक जे रहन से तो रहबे करें। गुरुजी के पास एक परिवार था और परिवार में कुछ ना कुछ समस्या उत्पन्न होती रहती है, भाई भाई को लेकर के, रिश्तेदारों को लेकर के, बेटा बेटी को लेकर के। वो समस्या थी इन पे, वो तो थी ही थी, लेकिन इसके अलावा एक शिक्षित व्यक्ति होने के कारण, एक समाजवादी व्यक्ति होने के कारण, जो देश स्तर पे, राज्य स्तर पे या अपने समाज में या अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जो घटनाएं घटती थी उनके बारे में ये चिंतन करते रहते थे, क्योंकि एक शिक्षित व्यक्ति थे, एक समाजवादी व्यक्ति थे। वही यहाँ लिखता है, गुरुजी के बेचैनी अपन घारेक दुराक जे रहन से तो रहबे करें। जो इनके अपने घर की, घर परिवार की समस्या थी वो तो थी ही थी। घर परिवार की क्या समस्या थी? भाई भाई, हित कुटुंब, बेटा बेटी झर झमेला तो रोज बर्दाश्त करे हलन। यही कहता है कि जो भाई भाई में जो झगड़ा होता है, जो विवाद होता है, या रिश्तेदारों के बीच जो विवाद होता है, बेटा बेटी के बीच जो विवाद होता है, इन सारे झर झमेला मतलब होता है विवाद, तो रोज बर्दाश्त कर ही हलन, वो रोज इस चीज़ को बर्दाश्त करते ही करते थे। इसके अलावा एक और टेंशन बना हुआ रहता था राष्ट्रीय स्तर, अंतर्राष्ट्रीय स्तर की विवादों को लेकर के। आदमी का असंतोष और आ विश्वास तो देखे हलन और गुरुजी इस तरह से इस सारी समस्याओं के साथ साथ लोगों का विश्वास और लोगों का असंतोष देखते थे। इटिन तो देखी देखी भेभाई गेल रहत और इस सारी चीज़ों को देखते हुए देखते देखते गुरुजी ऊब गए थे। यहाँ आप समझिए, भेभाई गेल रहत मतलब ऊब गए थे। इटिन तो इन सारे विवादों को देख करके, इन सारे समस्याओं को देख करके गुरुजी ऊब गए थे। शांति नाय पावे हलत और शांति उनको नहीं मिलती थी। रातों भर रातों भर नींद ना आवतलन और गुरुजी को इन सारी समस्याओं से कभी नींद नहीं आती थी। एकाध घंटा जे बिहान बिहान सुतितला तो सुतितला और नहीं तो जगले बिहान है जातलेन। अब कहता है कि इन सारी समस्या से जूझते हुए गुरुजी बिहाने बिहाने मतलब भोर के समय में एक घंटा या आधा घंटा सोते तो सोते, नहीं सोते तो वो सवेरा हो जाता, मतलब सुबह हो जाता, या तो कह सकते हैं दिन हो जाता। यही चीज लिखता है बिहान, बिहान मतलब सुबह हो जाना, दिन हो जाना, बिहान है जातलैन और सुबह हो जाता था। गुरुजी रामनारायण मानवीय विचारधारा का आदमी रहल से ले गोटे दुनिया का आदमी के एके लेखे बुझे हलत और वे एक मानवीय विचारधारा के व्यक्ति थे और वे पूरे सभी लोगों के बारे में सोचते थे और सभी को समझते थे कि सभी व्यक्ति एक जैसे हैं। वो एक समान नज़र से सबको देखते थे, इसलिए उनको लगता था कि सभी ये देश दुनिया के जो व्यक्ति हैं वो एक जैसे हैं। वही लिखता है गुरुजी रामनारायण मानवीय विचारधारा का आदमी रहल से ले गोटे दुनिया, गोटे दुनिया मतलब पूरे दुनिया के आदमी के एके लेखे बुझे हलत, एक ही जैसा वो समझते थे पूरे व्यक्ति को। समाजे कते कते रकम लोक यहाँ तो देश दुनिया एक कते कते रकम कर भाव विचार है, ईटा गुरुजी दिमागे ना आवे हले। अब यहाँ कहता है कि इस दुनिया में कितने प्रकार के लोग हैं और कितने प्रकार के लोगों के मन में कितने प्रकार की भावनाएं अलग-अलग प्रकार से चलती है, ये बात गुरुजी के दिमाग में नहीं आती थी। वे सिंपल ये समझते थे कि सभी व्यक्ति एक जैसा ही हैं, लेकिन इस दुनिया में कई प्रकार के व्यक्ति हैं और कई प्रकार के व्यक्ति हैं तो कई प्रकार का दिमाग भी अलग-अलग प्रकार से चलता है, सबकी जो विचारधारा है वो अलग-अलग है। ये गुरुजी को बात समझ आ ही नहीं रही थी, वे सभी को एक जैसा ही समझते थे।
वो तो छुआ के जैसे पढ़वे हलथिन और वो जिस तरह से पढ़ाने का कार्य करते थे, लोगों को नैतिकता की बात बताते थे, बच्चों को सही मार्ग पे चलने की बात बताते, सभी को एक जैसा पढ़ाते थे, ठीक उसी तरह से इस दुनिया वालों को भी वो एक जैसा ही समझते थे। वह सब आदर्श ओखर दिमागे घूरत रहतला। जिस तरह से वे आदर्श तरीके से बच्चों को पढ़ाते थे, उसी तरह से इस दुनिया को भी देखते थे और वही विचार उनके दिमाग में घूमता रहता था। वह सब आदर्श ओकर दिमागे घूरत रहतला और व्यवहारे ठीक एकर उल्टा होवे हले। जिस तरह से वे लोगों को सोचते थे, समझते थे, ठीक वो ऐसा दुनिया वाले लोग नहीं थे, उसके जस्ट उल्टा थे। उनका व्यवहार जो था वो उल्टा था, यही लिखता है। और व्यवहार ठीक एकर उल्टा है वह हलन, जिस तरह से गुरुजी सोचते थे उसका जस्ट उल्टा लोगों का व्यवहार था। सेले वो भीतरे भीतरे परेशान रहा। इसी के कारण गुरुजी इस चीज को लेकर के परेशान होते थे। ओकर आत्मा ई सोचले, ओकर आत्मा ई सोचे है जखन शिक्षा इतना विस्तार है गेल। अब गुरुजी का आत्मा ये सोचता है कि अब शिक्षा का इतना विस्तार हो गया, विज्ञान इतना आगू बढ़ल है, विज्ञान इतना आगू मतलब आगे बढ़ गया है, तो वो आदमी जानवर लेखे अपन बहादुर देखा के पुराने इतिहास के दोहरावत रहत। अब ये कहते हैं कि विज्ञान इतना आगे बढ़ गया, शिक्षा का इतना विस्तार हो गया, फिर भी यहाँ के जो लोग हैं वो जानवर लेखे, मतलब जानवर की जैसा अपनी बहादुरी, अपन बहादुरी देखा के अपना बहादुरी दिखा करके पुराने इतिहास के दोहरावत रहत और पुराना इतिहास को याद करता रहता है। ये सोच के राम नारायण गुरुजी बड़ा निराश, थाकल हारल तरी रहे लगला। और इन सारी बातों पे विचार करके गुरुजी सोचते हैं और थक जाते हैं और वे अपने आप को हारा हुआ महसूस करते हैं और सोचते हैं विदेशी आतंकवाद और देसी उग्रवाद देश का राजनीतिक स्थिरता के डगमगाए के राखी देले रहे। और वे कहते हैं कि जो विदेशी आतंकवाद हैं और देश के जो उग्रवाद हैं वो राजनीतिक स्थिरता को डगमगा दिए हैं, राजनीतिक स्थिति को पूरी तरह से चरमरा दिए हैं। रोज रोज बम विस्फोट, रोज रोज उन लोग जो हैं वो बम विस्फोट करते हैं। कौन? आतंकवाद और उग्रवाद। बारूदी सुरंग विस्फोट, गोली बारी, मुठभेड़ कर खबर रेडियो सुनीला, टीवी देखतला और पेपरे पढ़तला। और वे पढ़ते थे कि जो विदेशी आतंकवादी हैं और देसी जो उग्रवाद हैं वो ढेर सारी घटनाएं घट घटित करते रहते हैं। वे उन्हें अखबार के माध्यम से, टीवी के माध्यम से पता चलता रहता था। कहियो दस गो, कहियो बीस तो कहियो आरो बेसी मोरतला। और वे खबार अखबार में पढ़ते थे, रेडियो में सुनते थे, टीवी में देखते थे कि कभी कभी इस आतंकवाद और उग्रवाद के कारण कभी दस तो कहियो बीस तो कहियो आरो बेसी मोरतला। और इन उग्रवाद और आतंकवाद के कारण कभी कभी दस लोगों की मौत होती थी, कभी कभी बीस लोगों की मौत होती थी, तो कभी बीस से भी ज़्यादा लोगों की मौत होती थी। यही लिखता है कहियो मतलब कभी दस तो कहियो बीस, कभी दस लोगों की तो कभी बीस लोगों की, तो कहियो आरो बेसी, तो कभी कभी और भी अधिक मोरतला मतलब उन लोगों की मृत्यु होती थी। बाहरी दुश्मन जितना खतरा करे हलत, जितना बाहरी दुश्मन अर्थात आतंकवाद खतरा करते थे, ओकरे बेसी नुकसान घरेलू दुश्मन करे हलत, उससे अधिक अर्थात उग्रवाद खतरा करते थे। जितने खतरनाक बाहरी लोग साबित नहीं होते थे, उतना खतरनाक देश के अंदर रहने वाले उग्रवाद खतरनाक साबित होते थे। सरकारी तंत्र के तोड़फोड़, सड़क कर पुल तोड़े के, स्कूल ढहावे, पुलिस चौकी उड़ावे के काम करत रहत करत रहत। और ये जो देश के अंदर रहने वाले जो उग्रवाद थे, ये सरकारी तंत्र को तोड़ फोड़ करते थे, सड़क का पुल तोड़ देते थे, स्कूल को तोड़ देते थे, ढहावे मतलब तोड़ देना, पुलिस चौकी उड़ा देते थे। पुलिस चौकी किसे कहते हैं? थाना का एक छोटा सा रूप होता है जिसे हम लोग पुलिस चौकी कहते हैं। शहर में ये अधिकतर पाए जाते हैं चौक चौराहे पे। काम करत रहत, एकर से क्षेत्रक विकास रुक जाए। और कहते हैं कि इन सारी घटनाओं के कारण जो क्षेत्र का विकास होता है वो रुक जाता है। अब जो विकास होगा इन लोग तोड़ फोड़ देंगे तो विकास ऐसे ही रुक जाएगा। उस क्षेत्र में कौन प्रोग्रेस करेगा, कौन इन्वेस्ट करेगा? गलत कर विरोध तो होवे के चाहिए। अब गुरुजी कहते हैं कि गलत का विरोध होना चाहिए, ओकर में कोनो दोष नहीं है, मुद्दा तोड़ फोड़ में राष्ट्रीय संपत्ति नुकसान होवे है। अब कहते हैं गुरुजी कि जो ऐसा करता है उसे सजा होनी चाहिए, ऐसे में राष्ट्रीय संपत्ति का नुकसान होता है। बस जलाना, ट्रेन उड़ाना, ये कहाँ का विरोध लागे। अब गुरुजी सोचते हैं कि ये बस जलाना, ट्रेन को उड़ाना, ये कहाँ का विरोध है, कैसन विरोध लागे, कैसा विरोध है ये। मानवाधिकार कर खिलाफ काम करे, सजा तो होवे चाहिए। जो मानवाधिकार के खिलाफ ऐसी ऐसी कार्य को करता है, जो राष्ट्रीय महत्व की संपत्ति को जलाता है, उसे सजा होनी तो चाहिए। यही लिखता है यहाँ कि मानवाधिकार कर खिलाफ काम करे करेले सजा तो हवे के चाहिए। जो ऐसे ऐसे कार्य करते हैं जो सम, राष्ट्रीय संपत्ति पे गलत प्रभाव डालते हैं या उसे बर्बाद करते हैं, उसे सजा होनी चाहिए। गुरुजी रामानारायण कर विचार ई प्रयास भटकाव के कारण हेले है। अब ये मानते हैं कि लोगों की अंदर जागरूकता नहीं है, उन लोग के अंदर कोई प्रयास नहीं है, जिसके कारण इन सारी समस्या उत्पन्न होते हैं। हवे लागल है। मुख्य धारा में नौजवान सबके आवे के चाहिए और वे अपने अब समाजवादी विचारधारा को व्यक्त करते हैं और कहते हैं कि सभी को नौजवान की जो विचारधारा है उनको सबको उसमें आना चाहिए। नौजवान की जो मुख्य धारा है उसमें सबको आना चाहिए। यही लिखता है मुख्य धारा में नौजवान सबके आवे के चाहिए। जो मुख्य धारा है, मुख्य धारा जो एक अच्छी विचार है, जो एक समाजवादी विचार है, उस समाजवादी विचार में सभी नौजवानों को आना चाहिए, सभी नौजवानों को आकर्षित करना चाहिए। गुरुजी समाजवाद कर मनवैया रहत और गुरुजी जो थे वे समाजवादी व्यक्ति थे। वही हम आपको शुरू से बता रहे हैं कि एक समाजवादी व्यक्ति थे, समाजवाद कर मनवैया रहत, एक समाजवादी व्यक्ति थे। सेले तो समाजे कोनो अन्याय हेले सहे ना पारे हेले और समाज में कोई इस प्रकार की अन्याय कार्य होती थी तो गुरुजी से सहा नहीं जाता था, क्योंकि वे एक समाजवादी व्यक्ति थे। समाजवादी व्यक्ति थे इसलिए उसे अन्याय सहा नहीं जाता था। देशे विदेशे कहूँ, देश विदेश में अगर कहीं जन हानि मतलब किसी की मृत्यु हो जाती थी, धन हानि संपत्ति का भी हानि होता था, बड़ी मात्रा में जीवन हानि हेले और बहुत मात्रा में अगर किसी की मृत्यु हो जाती थी, जैसा आपने देखा यहाँ 10, 20 और 20 से भी अधिक हो जाती थी। सुने पाइले गुरुजी का आत्मा कापी जाहलेन। और जब ऐसी स्थिति और ऐसी घटना जब सुनते थे तो गुरुजी की आत्मा कांप जाता था, वो कापी जाहेला और वो कांप जाते थे। लोर नाय चूल्हे आँख डबडबाए रहे हेले, उनकी आंख से आंसू सिर्फ नहीं, आंसू सिर्फ नीचे नहीं गिरती थी, लेकिन आंसू से आंख भर आता था। आंसू से आंख भर आना मतलब यही होता है कि आंख डबडबा गया था, मतलब आंसू से आंख भर गया था। गुरुजी रामनारायणन कर मन आरो ठोस हई जातलैन और गुरुजी का मन और भी ठोस हो जाता था। जखन उ जाति और समुदाय कर आदमी लड़ाई सौ, पाँच सौ, हजार और हजारों ले बेसी खून खराब सुनतलता। और जब गुरुजी की मन और भी कठोर ये ठोस हो जाता था जब वे जातीय के विवाद में, जाति का विवाद होता है वो बहुत खतरा विवाद होता है। हालांकि इसी बात पे हमारे देश में जाति के आधार पे राज्य का वर्गीकरण नहीं किया गया था, हालांकि भाषा के आधार पे कर दिया गया, इसमें भी बहुत बड़ी बाधाएं आई थी, लेकिन कभी जाति के को लेकर के हमारे देश में राज्यों का विभक्त नहीं किया गया। जो जाति का ये लड़ाई होता है ना, बहुत खतरनाक लड़ाई होता है। उसी में से जाति के विवाद में सौ, पाँच सौ, हजार और हजारों से बेसी, हजारों से अधिक खून खराबा जब होता था तो गुरुजी के मन और भी ठोस हो जाता था। ये लड़ाई ककर नुकसान है और वे सोचते थे गुरुजी कि इस लड़ाई में किसका नुकसान हो रहा है। गुरुजी सोचे लागतला और गुरुजी सोचते रहते थे। बेसी गरीब तो मोरले हता और सबसे अधिक इस लड़ाई में गरीब मारे जाते थे। रोज मजदूरी करे वाला, रोज मजदूरी करने वाला, रोज अपने पेट को पालने वाला, फेरी करे वाला, घूम घूम के जो बेचने वाला लोग होता है, गांव घरों में आज भी घूमते हैं फेरी करने वाले, वे लोग रहते हैं। फुटपाथ में दुकान दवैया, फुटपाथे चलवैया और जो फुटपाथ पे दुकान लगाते हैं वे लोग रहते हैं। तो बेसी मराहत ये जाति और समुदाय वाला झड़प में, और ये सम जाति वाला जो लफड़ा है, जाति वाला जो लड़ाई है, उसमें फेरी वाला अधिक मरता है, मजदूरी करने वाला अधिक मरता है, दुकान चलाने वाला अधिक मरता है, फुटपाथ पे काम करने वाले लोग अधिक मरते हैं इस जाति लड़ाई में। जखिन मारा हत वखिन कर माए बाप जनी छुआ कर आधार यहार शिक्षा दीक्षा करके जिम्मेदार होवे है। अब यही कहते हैं कि जो मरा जाता है उनके माँ बाप जनी छुआ और उनके बेटा बेटी उनके पत्नी कर जो आधार है या यहार है दीक्षा शिक्षा दीक्षा कर के जिम्मेदार हवे है। अब ये गुरुजी सोचते रहते हैं कि ये जो सारे विवादों में, ये सारे जो लड़ाइयाँ में जो कुछ फेरी वाला मर जाते हैं, मजदूरी करने वाले जो गरीब मर जाते हैं, दुकान चलाने वाले लोग मर जाते हैं, फुटपाथ पे काम करने वाले लोग जो मर जाते हैं, उनके घर का जो परिवार है, माता पिता हैं, पत्नी है, उनके बच्चे हैं, उनके बच्चे का पढ़ाई लिखाई क्या क्या होगा, उनके माता पिता का क्या होगा। यही लिखता है, शिक्षा दीक्षा के के जिम्मेवार हो है वे है, उनके शिक्षा दीक्षा का कौन जिम्मेवार होता है। इस चीज़ को आप यहाँ तक देख पाएँ। ये कहानी अगर हम पूरी तरह से एक वीडियो के माध्यम से कंप्लीट करवाते हैं तो ये वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। ये वीडियो अभी ही काफ़ी लंबा हो चुका है। तो इस कहानी को हम लोग दो पार्ट में देखेंगे। ये पार्ट 1 आपका यहाँ ख़त्म हो जाता है। इसके बाद आएगा आपका इस कहानी से संबंधित एक और वीडियो पार्ट 2 के नाम से, जहाँ ये कहानी पूरी तरह से समाप्त हो जाएगी। उम्मीद करते हैं इन सारी चीज़ों को आप समझ पाए होंगे और इतना कहानी पढ़ने के बाद आपके दिमाग में एक आइडिया लग गया होगा कि खोरठा भाषा कैसे पढ़ा जाता है, कैसे लिखा जाता है, और आप इन सारे शब्दों को समझ पाए होंगे। कमेंट सेक्शन में आपको ये बताना है कि क्या हम कहानी को थोड़ा सा स्पीड में लेकर के चलें, आपको समझने में कोई अब दिक्कत तो नहीं होगी। हालांकि अगर एवरेज चीज़ें रही तो हम जैसा कि आपको समझाते हुए चल रहे हैं विस्तार रूप से, हम लोग एक बार पढ़ेंगे और आखिरी बार पढ़ेंगे। पढ़ेंगे तो अच्छे से पढ़ेंगे, अन्यथा नहीं पढ़ेंगे। ऐसा स्थिति हम लोग नहीं खड़ा करना है कि हमें बार बार पढ़ना पड़े। पढ़ना एक ही बार है, एक ठोस जानकारी हमें लेना है। अगर हमारे सिलेबस में ये सारी चीज़ें हैं तो हमें पढ़ना पड़ेगा, हमें पढ़ना पड़ेगा। हमारे जीवन में कभी काम आए ना आए, लेकिन आपके सिलेबस के अनुसार अगर ये चीज़ें हैं तो आपको अधिकारी बनना है, तो ये सारी चीज़ों को लेकर के आपको चलना अति आवश्यक है। कहने का मतलब ये है कि हम लोग एक बार पढ़ेंगे लेकिन अच्छे ढंग से पढ़ेंगे, ताकि आपका कोई प्रश्न कहीं से कोई भी पूछे, पढ़ने के बाद आपसे कोई प्रश्न ना छूटे। चलिए दोस्तों, मिलते हैं एक नए वीडियो।